Hello friends, welcome to my YouTube channel. और आज मैं आपके सामने शेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल सिंपल तरीके से बिना मसालों वाला chatpata achar, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। और इसका एक फ़ायदा यह है कि जिसको भी मसाले नहीं खाने हैं या जो कोई परहेज का व्यक्ति है, उसके लिए ये एकदम बेस्ट अचार है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। चलते हैं, बनाते हैं, शुरू करते हैं। हरे लहसुन का अचार बनाने के लिए मैंने एक पाव हरा लहसुन लिया है, जिसे मैंने धोकर धूप में 15-20 मिनट के लिए सुखा लिया है। इसे हमें ज़्यादा सुखाना नहीं है और सुखाने के बाद हमने इसे काट लिया है। 10-12 हरी मिर्च जिसे मैंने साफ़ करके काट लिया है और तीन इंच अदरक का टुकड़ा जिसे इसे भी मैंने साफ़ करके काट लिया। मेरे पास आम के छोटे टुकड़े थे सूखे हुए जिसका यूज़ मैं कर रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप अमचूर का भी यूज़ कर सकते हैं। दो तीन चम्मच तेल, मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है और स्वाद के अनुसार नमक और एक चुटकी हींग। अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्सी में डालकर पीस लेंगे। इसे हमें दरदरा ही रखना है। इसे ऐसे ही दरदरा पीस लेना है। हमारा ये बिना मसालों वाला chatpata achar बनकर रेडी है और इसे आप खाइए और औरों को भी खिलाइए। इस अचार की एक ये खासियत है कि जिसको भी मसाले मना हैं या कोई भी परहेज वाला व्यक्ति है जिसको तेल मसाले नहीं खाने हैं, उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। प्लीज़ इस अचार को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और औरों को भी खिलाइए और बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि मेरी रेसिपी कैसी लगी आपको।